Welcome to ABC Campus. आज हम CAF 7 Company Law के सब्जेक्ट में Exam Question Paper के पैटर्न को डिस्कस कर रहे हैं। तो बेसिकली जो हमारा क्वेश्चन पेपर है Company Law का, ये दो पोर्शंस में डिवाइडेड होता है, objective type and subjective type. Objective type में 10 टू 15 MCQs होते हैं, 1 टू 2 मार्क्स पर एमसीक्यू। ज़्यादा कॉमन जो है वो 1 मार्क के MCQs हैं और कुछ सिनेरियो बेस्ड भी होते हैं, कुछ नॉलेज बेस्ड भी होते हैं, तो 15 मार्क्स इनसे कवर होते हैं। सब्जेक्टिव टाइप के अंदर 10 क्वेश्चंस होते हैं और उसमें 16 टू 22 पार्ट्स अमूमन होते हैं, यानी कुछ क्वेश्चंस के 2 पार्ट, 3 part, A B, part A B C D, इस तरह से 4 पार्ट तक भी कॉमन है। पार्ट्स जो हैं वो 2 टू 9 मार्क्स की रेंज में होते हैं, यानी 2 मार्क्स का भी छोटा सा पार्ट हो सकता है और 9 मार्क्स तक का भी हो सकता है। इसमें ज़्यादा कॉमन जो है वो 4, 5 एंड 6 मार्क्स के पार्ट्स ज़्यादा कॉमन है और इस तरह से इन 16 टू 22 पार्ट से 85 मार्क्स का क्वेश्चन सेट होते हैं, जिसमें से तकरीबन अराउंड 45% क्वेश्चन जो हैं वो नॉलेज बेस्ड होते हैं, यानी स्ट्रेट फॉरवर्ड बातें पूछी हुई होती हैं, और अराउंड 55% जो हैं वो सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, जिसमें एक सिनेरियो गिवन होता है जिस पर हमें रूल अप्लाई करके अकॉर्डिंगली कोई कंक्लूजन, सजेशन या एडवाइस देनी होती है। तो इस तरह से टोटल 100 मार्क्स बनते हैं। अब ये पेपर का स्ट्रक्चर आपके जहन में होना चाहिए ताकि आप जब पेपर को देखें तो उसके स्ट्रक्चर को आप अंडरस्टैंड करते होंगे, तो उसको हैंडल करने में, उसको एग्जाम के अंदर प्लान एंड अटेम्प्ट करने में आपको आसानी रहेगी। That's all for today, have a good day.